हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे manchao soup, जो बच्चों और बड़ों सभी की फेवरेट है। तो इसके लिए मैंने एक कप यहाँ पर ग्रेटेड पत्ता गोभी लिया है, एक शिमला मिर्च है, एक टमाटर है जिसका मैंने बीज मैंने हटा दिया है, और छोटी सी फूल गोभी है यहाँ पर। तो सारी चीज़ों को मैंने एकदम बारीक बारीक काट लिया है, बहुत बड़े बड़े पीस नहीं करिए आप। आपके पास जो भी सब्जियां हैं जैसे कॉर्न, बीन्स और गाजर, मटर, वो सारी चीज़ें आप ले सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। मेरे पास जो भी सब्जियां अवेलेबल थी वो मैंने लिया है यहाँ पर। यहाँ पर सात आठ कली लहसुन है जिसको मैंने एकदम बारीक बारीक काट लिया है। एक इंच अदरक का टुकड़ा है, इसे भी मैंने काट लिया है। तो ये दोनों इस सूप की जान होती है। लहसुन और अदरक इसमें अच्छे से डलता है तभी इसका टेस्ट आता है। यहाँ पर हरा वाला जो प्याज है उसकी पत्तियाँ हैं थोड़ी सी, ये ऊपर से गार्निशिंग के लिए है। अब एक पैन में मैंने दो छोटे चम्मच तेल डाला है। अब इसमें कटी हुई अदरक और लहसुन डाल देंगे। इसे हाई फ्लेम पर ही एक मिनट के लिए हम भून लेंगे। और सबसे पहले इसमें मैं टमाटर और शिमला मिर्च डाल रही हूँ। इसे भी एक मिनट के लिए भून लेंगे हम। उसके बाद इसमें बाकी की बची हुई सब्जियां भी डाल देंगे और सारी सब्जियों को हम हाई फ्लेम पर ही दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। तो सब्जियों को हमें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है यहाँ पर, हल्का सा इनका कच्चापन ख़त्म हो जाए और इनका क्रंचीनेस बना रहे, इतना ही हम भूनेंगे यहाँ पर इसे। इस कड़कड़ाती ठंडी में हमें दो ही चीज़ याद आती है, एक तो गरम गरम चाय हो जाए या तो फिर गरम गरम सूप, तो बात ही कुछ और होती है इनकी। और ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी हैं, बच्चे भी इसे खुश होकर पियेंगे। तो आप एक बार ट्राई करके देखिए ज़रूर। अब इसमें हम एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक है यहाँ पर, और एक चम्मच जितनी यहाँ पर हम चीनी डालेंगे। और जब तक ये सब्ज़ी भून रही है, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर लीजिए। इसमें कंजूसी मत कीजिए क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है और आपके एक सब्सक्राइब और लाइक से हमें बहुत सपोर्ट मिलता है, तो इसमें कंजूसी ना ही करें आप। तो इनका खट्टा मीठा सा कॉम्बिनेशन होता है, बहुत ही टेस्टी लगती है ये। दो चम्मच टमाटर सॉस है, दो चम्मच चिली सॉस है और दो चम्मच ही हम यहाँ पर सोया सॉस डालेंगे। आपके पास विनेगर है तो आप एक चम्मच विनेगर भी डालिए इसमें, और यहाँ पर आप चाहें तो नींबू का रस भी डाल सकते हैं। हाई फ्लेम पर ही हम सारी चीज़ों को एक मिनट के लिए भून लेंगे और अब इसमें दो ग्लास के जितना पानी डाल देंगे। जब तक इसमें उबाल आ रही है तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर दो चम्मच मैंने कॉर्नफ्लोर लिया है। आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप दो चम्मच मैदा का भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके एक स्लरी बनाएंगे पतली सी। इसमें गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए, उतनी पतली बनाइए आप।
और देखिए इधर उबाल भी आ चुकी है तो अब इसमें हम चम्मच चलाते जाएँगे और ये वाला जो घोल बनाया है हमने, उसे डालते जाएँगे। और दो तीन मिनट के लिए और उबाल लेंगे थोड़ी देर। तो ये रेडी हो चुकी है। अब इसमें हरे प्याज की पत्तियाँ डाल देंगे ऊपर से। और बस हाई फ्लेम पर ही उबलने दीजिए एक सेकेंड और बंद कर दीजिए। और तैयार है हमारी गर्मा गर्म manchao soup. तो आप सब इंजॉय कीजिए इसे, सर्दियों में बहुत ही अच्छी चीज़ है ये। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।